Hello Everyone, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय हिंदी का आकलन कार्यपत्रक 10 करेंगे। दिनांक है इसकी 27 दिसंबर 2021, पूर्णांक 20 अंक। ठीक है, इसे शुरू करने से पहले निर्देश देख लेते हैं जो यहाँ पर दे रखे हैं। प्रश्न संख्या एक से चार तक प्रत्येक के लिए एक अंक है। प्रश्न संख्या पाँच से छह तक प्रत्येक के लिए दो अंक हैं एवं प्रश्न संख्या सात से दस तक प्रत्येक के लिए तीन अंक हैं। इस प्रकार से कुल मिलाकर हमारे 20 अंक रहेंगे और हमारे जो प्रश्न हैं वो आ, मतलब टिक द करेक्ट वाला असाइनमेंट नहीं है ये, इस बार हमारे असाइनमेंट में आपसे प्रश्न पूछे गए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम गद्यांश पढ़ेंगे, फिर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देंगे। इसको शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दीजिए। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। माँ हंसकर, हंसी की हंसी दुख का दुख, यह ऐसे ऐसे क्या होता है? कोई नई बीमारी तो नहीं? बेचारे का मुंह कैसे उतर गया है, हवाइयां उड़ रही हैं। पिता, माँ कैसे? पिता, अजी एकदम सफेद पड़ गया था, खड़ा नहीं रहा गया, बस में भी नाचता रहा, मेरे पेट में ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे होता है। मोहन जोर से करहाकर, माँ ओ माँ। माँ, ना ना मेरे बेटे मेरे लाल, ऐसा नहीं, अच्छी जरा देखना डॉक्टर क्यों नहीं आया, इसे तो कुछ ज्यादा ही तकलीफ जान पड़ती है, यह ऐसे ऐसे तो कोई बड़ी खराब बीमारी है, देखो ना कैसे लोट रहा है, जरा भी कल नहीं पड़ती, हींग चूरन पिपरमिंट सब दे चुकी हूँ, वैद्य जी आ जाते। यहाँ तक आपका पैराग्राफ है। अब प्रश्न देखिए, प्रश्न एक है, माँ शब्द का पर्यायवाची शब्द होगा, तो माता जननी, ये दो पर्यायवाची शब्द आप लिख दीजिए। खराब बीमारी में विशेषण शब्द है खराब। ठीक है, तीसरा प्रश्न है, बेटा शब्द का लिंग बताइए, तो लिंग हो जाएगा इसका बेटी। चौथा है, बस शब्द का बहुवचन होगा, तो बस का बसें। फिर है, ऊपर से ऊपर के गद्यांश में से दो संज्ञा शब्द चुनकर लिखिए, तो मोहन और पिता ये दो संज्ञा शब्द हो जाएंगे, आप लिख दीजिएगा। फिर देखिए, दुख शब्द का विलोम शब्द लिखिए, तो दुख का सुख हो जाएगा। प्रश्न सात, तकलीफ दूर करने के लिए माँ ने बेटे को क्या चीजें दी हैं, तो आंसर लिखेंगे, तकलीफ दूर करने के लिए माँ ने मोहन को हींग, चूर्ण, पिपरमिंट आदि सब चीजें दी, ये इसका आंसर होगा। प्रश्न आठ है, गद्यांश के अनुसार बच्चे पर बीमारी से क्या प्रभाव पड़ा? आंसर लिखेंगे, बीमारी के कारण वह एकदम सफेद पड़ गया और उससे खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। ठीक है, प्रश्न नौ, गद्यांश में माँ ने बेटे को कैसे सांत्वना दी, तो देखिए कैसे दी, माँ ने बेटे के सिर अपनी गोद में रखकर उसे समझाया कि डॉक्टर साहब आने वाले हैं, जल्दी ही सब ठीक हो जाएगा।
ओके, उसके बाद आखिरी प्रश्न है, आपको या आपके भाई बहन को कभी कोई इस तरह की तकलीफ या बीमारी हुई हो तो उसके बारे में लिखिए। तो आंसर लिखेंगे, हाँ एक बार मेरे भाई को बहुत ज़्यादा पेट में दर्द हो गया था और वह बहुत रो रहा था। डॉक्टर ने बताया कि उसको फूड पॉइजनिंग हुई है जिसके कारण उसके पेट में बहुत दर्द था, तो इसलिए हमें जंक फूड ज़्यादा नहीं खाना चाहिए और ऐसे ऊट पटांग चीज़ें नहीं खानी चाहिए। ठीक है, तो ये आप आंसर लिख दीजिए या कुछ और भी लिख सकते हैं। ठीक है, अपना अनुभव भी यहाँ पर शेयर कर सकते हैं। तो यही थी आज की worksheet. आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.